दुनिया की पहचाने औरत, दुनिया का एहसास है औरत नमस्कार परनाव, मैं आदाम है रचा, बहुत-बहुत स्वागत है आपका हमारे इस बहुत खाल सकारेक्राम बिहार बिहान में और आज यह बहुत ही महत्तपूर्ण दीन है, आज है महिला दिवस महिला दिवस के आप लोगों बहुत बहुत बधाई साथी साथ आज हम महा सिवरातरी भी मना रहें तो जितने भी दर्शक है उन पर शिव जी की गुरुपा बनी रहें ये हमारे तरफ से एक संदेश ये भी है कि आज बहुत हर जगह पे आज महिला दिवस मनाया जा रहा है हम महिलाओं के सम्मान की बात कर रहे हैं महिलाओं के अधिकार की बात कर रहे हैं महिलाओं ने जो इतने सालों से संघर्ष किया है और आज कंधे से कंधा मिला के वो चल रही है आज हम उसकी बात करेंगे चलिए कालिग्रम की सुर्वात हमेशा की तरह हम अन्मोल वचन के साथ करते हैं तो आईए पहले देखते हैं कि आज का अन्मोल वचन क्या है अगर तुम सूरज की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूरज की तरह चलो अज भी हमारे स्टूडियो में मौजूद है मनिसा सिंग जी जोकी निर्देशक है महावीर कैंसर संस्थान की बहुत-बहुत स्वागत है वैम आपका अंतरास्टी महला दिवस के आपको बहुत-बहुत हारदिक शुब कामना है आप जैसी शशक्त महिलाएं ही है जिसको देखके एक समाज परिवर्तन की और जाता है इस बार का जो थीम है वो है इन्वेस्ट इन वुमन तो इस पे आपके क्या विचार है आज के दौर के हिसाब से बिलकुल यह बहुत ही इंस्पारिंग थीम भी है इन्वेस्टमेंट इन वुमन बिकाज हम हर शेतर की बात करें तो हमें लगता है कि कोई भी ऐसा शेतर नहीं है जहां वुमन केपिबल नहीं है अगर आप अभी हमारे जो हमारा जो कॉन्वसेशन चल रहा है तो हम लोग दोनों ही अपने अपने फील्ड के एक्सपर्ट हैं आप हमारा इंटर्व्यू ले रही है और हम इंटर्व्यू दे रहे हैं तो डेफिनेटली हमारे में वो पोटेंशेल है कि आज की दिन का शुर और मुझे ये भी लगता है कि जो work woman करती हैं उनमें जो sincerity होती है वो शाइब पुरुषों से ज़्यादा होता है कि वो dedicated होके whole hearted काम करती है तो जब वो इतना whole hearted काम करती है तो अगर उन्हें अगर emotionally भी अगर उनमें investment करें और उनमें हर तरह से एक काम करने के लिए उन्हें एक freedom दें ताकि वो mentally stressed out नहीं हो मतलब तो investment in women definitely हमारे country को हमारे society को बहुत ही flourish करता है करेगा in fact तो यह बहुत ही अच्छा team है अगर हम लोग सब लोग इस पर stick करें तो कल होके एक बहुत ही definite change लाएगा society में जितनी भी women सशक्त होंगी empowered होंगी उतना ही बढ़िया society दिखेगा हमें यह आधी आबादी है अगर जैसे कि अगर हम बात करें जब महिलाएं घर से बाहर जाती हैं आज के दोर में दोनों जब तक earning नहीं होंगे चीजें नहीं सूधरेंगी और नहीं बदलेंगी लेकिन फिर भी एक mindset है ठीक है महिलाएं काम तो करें लेकिन दो रोटी बना के जाए और आए तो दो रोटी बना है इस mindset पर आप क्या कहना चाहेंगी इस mindset पर मैं थोरी old school of thoughts हूँ मैं इस चीज़ को accept करती हूँ पता नहीं लोग इसको किस तरह से ले कि हम एक Indian woman है और हमें एक बहुत ही अच्छा संसकार मिला है वो संसकार हमें अपने mother से अपनी नानी और अपनी जो भी हम लोगों जिन तक हमारी नजर जाती है तो एक अच्छा संसकार मिला है अगर हमें ये कहा जाता है कि हम आधियाबादी है और हमारा भी working जरूरी है और हम भी forefront पे आएं और वो एक quality भी हो कि हम दो रोटी बना के ही जाएं तो देखिए इसमें कोई गलती नहीं है कि आपके बीच एक understanding होना चाहिए जब हम कहते हैं she she, she, s-h-e तो उसमें एक he भी होता है तो अगर हम घर की दो रोटी बना लें उसके बावजूद अगर आपके husband कुछ बाहरी काम में आपको cooperate कर लें और ये हमारे बीच का mutual है तो इसमें कोई गलती नहीं है but this should not be taken for granted कि वो दो रोटी हमें ही बनाना है वो चीज एक pinching point है लेकिर एक understanding हो कि अगर बच्चे मेरे हाथ से मेरी रोटी बनी हुए रोटी खाएं और हमको कोई problem नहीं है I feel happy कि मैंने जो रोटी बनाया जो भी breakfast बनाया मेरे हजबन और मेरे बच्चे बहुत पसंद से खा रहे है तो there's nothing harm क्यों हम नहीं अगर मेरे पास समय है मेरे पास वक्त है मेरे पास potential है हम कर सकते है तो हम क्यों नहीं करें इस चीज को जो आज के जनरेशन में एकदम day one से ही जो learnings दिया जा रहा है कि नहीं आप एकदम you are a partner that doesn't mean कि half-half होना चाहिए वो दो रोटी बनाए तो आप सबजी बनाए ये feeling मुझे अब जैसे अगर हम लोग अपने घर का example लें तो बहुत सारा ऐसा काम है जहां मैं अपने husband scilly dependent हूँ मुझे नहीं पता है कहां invest करना है कहां क्या करना है बाहर का कितना सारा काम है तो वो he takes the responsibility अगर हम वो responsibility में कहें कि नहीं वो दो रोटी में भी एक रोटी आप बनाए तो that doesn't make sense अगर आपको एक life को बहुत ही stable way में बहुत ही अच्छे से आगे लेके चलना है तो there should be understanding अगर ठीक है मुझे एलोजी है किचन से मैं नहीं जा सकती हूँ that can be sorted out हम sort out करें कि नहीं हम उसके बदले मैं एक cookie रख लेती हूँ या जो भी हो एक house hold रख लेती हूँ मैं इस काम में आपको help करती हूँ मैं ऐसे अपना घर के लिए contribution करती हूँ यह सोच लेना कि जब हम एक शादी करते हैं that is an understanding जब हमारे बच्चे होते हैं तो we have to take the responsibility अब उस बच्चे के लिए उसके grooming के लिए I have to be physically there उसके एक development के लिए I have to be there ऐसा यह सोच लेना कि अगर हम working है तो I should not do this यह thin line नहीं होना चाहिए you have to set your priority आप अपने priority को set करें आपकी जो इक्षा है करें अगर हम कल घर में जारू भी लगा रहे हैं madam तो डिरेक्टर है जारू आप लगा रही है that has no meaning क्यों हम क्यों नहीं करें मेरा घर है मुझे अच्छा लगता है I like to अपने घर को सफाई साफ सफाई जो भी gardening whatever जो लोग कहते हैं कर आप क्यों कर रही है क्यों नहीं करें भाई वो feeling से साथ अगर चलेंगे तो फिर tension वाला phase होगा मैं थोरी old school of thoughts हूँ मुझे यही मेरी बेटी को भी मैं भी से training देती हूँ क्या आपको सब चीज अपना घर अपना काम अपनी करने में इस में शरम के क्या बात बिल्कुल शरम नहीं एक अंडर्स्टैंडिंग होने जाए बिल्कुल बिल्कुल एक काम को लेके आप किसी एक comfort zone में रहें त्रेस्ट आउट नहीं रहें कि अगर आज आप साथ बज़े आई हैं इंटेवी ले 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 और रोटी अगर हम नहीं डॉषियं कि वो बीरे तो कहां पर जरूडट को चेंग होने कि आप को क्या लगता हैं मुझे तो लगता है कि आप एक हर चीज सौ know करें करें intricacy करें मेरा भी अगर हमसे आप 10 जगह expect करते हैं तो एक thin line मुझे भी draw करना पड़ता है कि मेरा priorities क्या है, मैं किस तरह से number one अपने priority को set करती हूँ और किस चीज के बाद मैं सीधे एक no कहना परेगा मुझे क्योंकि अब वो मेरे beyond है, तो बहुत ही gently और बहुत ही politely मुझे भी ना कहना पड़त है बहुत जगह कि नहीं, ये मेरे से नहीं होगा, अब किसी social function में ही जाना है, अगर 3-4 जगह जाना है, तो आप किसी को priority set करती है, कि चलो दो शादिया में attend करेंगे, third नहीं कर पाएंगे, शायद वो बहुत जादा भी हम उससे close नहीं, उसी तरह आपके काम में भी आपको priorities set करना होगा, आपके partner से भी आपको comfort zone में आना होगा, जहां आपको मिल बैट के discussion करना होगा, कि ये मेरे priority list से बाहर है, ये मुझसे नहीं होगा, अगर उसमें भी अगर push किया जाएगा, तो जाके फिर वो tension वाली बाते phase शुरू होती है, लडाई जगरा शुरू होता है, और divorce की बाते होने लगती है, तो मुझे लगता है, वो लैक करता है, और कहीं भी अगर अच्छे से मिल बैट के हम लोग सौट आउट करें, तो कोई male member, आपका counterpart भी तो कोई पागल थोड़ी है, वो भी तो एक इंसानी है, वो भी समझेगा, कि कहां पे हमें कैसे balance करना है, वैसे इतना easy भी नहीं होता है, definitely this is not that easy, but उसको easy आपको बनाना है, क्योंकि अगर आप educated है, पढ़े लिखे हैं, वो दाइरा, वो सीमा, आपको decide करना है कि हम कैसे go about करें, और करना है, लेकिन problem होई होता है कि आप ego में रहते हैं, you don't want to express that out, आपने कहा ना वो चूक क्या है, वो चूक हमारा ego है, हम express नहीं करना चाहते हैं, I take it for granted, कि हम ऐसा है तो ऐसा होगा, मतलब why should I express that out, नहीं वहीं पर गलती होती है, जो ego है, वो हम नहीं जुकेंगे, तो हम नहीं जुकेंगे, I should say I sorry first, आप तो आप वो वाली problem होती है, वहाँ थोरा सा अगर हम compassionate हो, थोरा सा द अपने बच्चों के लिए, मुझे अपने family के लिए, तो अगर थोरा सा कर मैं जुक भी गई कभी, तो हो सकता है कि situation है, मेरे husband भी कल होके वो भी जुकेंगे, तो थोरा सा जो आगया है आज कर लेडीज में कि नहीं, जुकना तो ही नहीं, that should be a गलत thing, and mothers should also not teach their children, बच्चों भी जुकना से वो एक guidance मिलना चाहिए कि थोरा सा humble सब को रहना है, हर फील्ड में, जहां आपने job में हैं, वहां भी, आपके घर पे भी, हर जगर, वो एक aggression जो बच्चों में जो देख रहा जा रहा है, that should not be the developmental, वो नहीं होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है, जहां आपके स सॉट आउट करें, तो things will come in a better shape, बैट के हर एक चीज का समाधान, समाधान, बिलकुल होता है, और बहुत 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 बाते भी हो रही है, और आगे भी बहुत सारी बाते करेंगे, कहीं मल जाएगा, मिलते हैं, छोटे से ज़राम के बाद, पुना स्वागत है आपका हमारे स्कार्क्रों में और हमारे साथ अप्पिर के खास मेमान मौदूद है, डॉक्टर मनिसा जो की निर्देशक है, महावीर कैंसर संस्थान की, पुना स्वागत है आपका, अभी विशे है, महिलाओं को लिए आपके अभी एगो की भी बात की कहते हैं कि अगर रिस्तों को बचाना हो तो थोरा सा सौरी बोल दे, लेकिन अगर बार बार जुकना हो तो वहाँ पर रुक जाए, बिलकुल, शशक्त महिला जो होती, कभी-कभी बहुत पढ़ी लिखी महिलाएं भी अपने लिए आवाज नहीं उठाती, और कभी-कभी कि अब हम सशक्त हो गया है, ऐसा क्या है? हम कहते हैं कि हमारा, और हमारे में वो पोटेंशियल है, हम करना चाहते हैं, और मेरा जो अंदर का जो इनर कॉंशन्स है, वो कहता है वो करने के लिए, और अगर हम वो नहीं करते हैं, तो I feel guilty, I feel depressed, मुझे बहुत अपने आपको humble, down feel करना परता है, जो मुझे अच्छा नही तो वो पार्ट को हम नहीं होने दें, तो वही कहते हैं कि अपने आपको express कर लेना, अपने आपकी जो wish, powers, willingness है, उसको फुल्फिल करने को ही हम कहते हैं, empowerment, और वही है कि वही जो मुझे करना है, वो होना चाहिए, जैसे भी हो, by hook and by crook, तो इस ही को सशक्तिकरन कहते हैं, और empowerment means कि अगर आप उस चीज को फुल्फिल कर लें, जहां और जिस चीज से आफ हापी फील करें, साटिस्फाइड करें, that is empowerment, तो वो in no way, बहुत लोग का passion होता है housewife बनना, कि बहुत अच्छे से में अपने घर को डेकुरेटेड रखों, बच्चों को बहुत अच्छे से एक- बहुत लोग का passion होता है, कि नहीं मुझे housewife बनने अपने घर को अच्छे से रखना है, that is also empowerment, you wish कि हमारा सारा जो प्लानिंग से हम करना काम चाहते है, अगर वो फिल्फुल हो, that is also empowerment, there is nothing कि हम कुछ बनने ही वो हासल करें, मुझे ऐसा नहीं लगता, अगर बच्चों के जो training हम दे रहे हैं, शायद वो कोई tutor नहीं दे पाए, मुझे उसके लिए भी time चाहिए, कि नहीं अपना full time उसमें spend करो, that is also empowerment, अपने आप संतोज के लिए अगर काम करती है, जो आपके अंदर का conscious कहता है, ये मुझे चाहिए, और ये मुझे अटेन करना है, that is empowerment, और ऐसी म अच्छा बनके रहना कहीं नहीं आप लोगों के लिए बहतर बन जाते हैं, खुद के लिए बहतर नहीं बन पाते हैं, वही उसी को हम लोग explore कर रहे हैं, जो women's day है, उसी को explore कर रहे है, कि जो हम चाहते हैं, वह नहीं बन पा रहे हैं, तो अब वहाँ कहां से hurdles आ रहा है, हम उसको क्यों नहीं पार कर रहे हैं, किसी के support से भी हम क्यों नहीं आगे बर पारे हैं, लेकिन उसमें कोई बहुत ब़रा hindrance है, जो उस hurdle को पार नहीं करने देना पा रहा है, और मेरे एक्षा पूरी नहीं हो रही है, तो जहां हम को fight करना है, जहां हम को struggle करना है, fight करना, ज जो hurdle है उसको हम को पार करना है, anyhow by hook and by crook, because हम उसके नहीं होने के चलते depressed feel कर रहे हैं, I am feeling down, उसको पार करना है, this is a woman empowerment, हर बार humbled होना और humble जुख जाना और down to earth रहना, यह सोचे कि मेरे ऐसे करने से लोग खुश होते हैं, लेकिन नहीं, अगर लोग खुश होते हैं और मैं ख aspect, where I need to be get down, मुझे humble रहना है, down to earth होना है, because this is my choice, लेकिन एक पॉइंट है, जहां मुझे आगे बढ़ने नहीं दिया जा रहा है, और नहीं बढ़ने देने के जलते हैं, जो hurdles है, वो उसे लोग प्लीज हो रहे हैं, but मैं दिस्प्लीज हो रहा हूं, नहीं, वहाँ, that is a zone, ज जो आपका liking है, जो आपका choice है, एक बोलने की आजादी होनी चाहिए, आप अपनी बातों को रख सकें, वो घर में अगरा हूं, अच्छे से घर में भी है, वो घर का भी काम करें, लेकिन घर में भी एक उपेनियन रखती है, और उसके उपेनियन को मान लिया जाते हैं, वही की empowerment हूं, होता है, बिल्ग, आपके बात्oughtों को वजूत दिया जा रहा है, उसको वाल्यू किया जा रहा है, आप के importance को लोग महसूस करवाया जा रहा है कि और आपके वा decorating ऐसा नहीं कहें ही, तो मेरा काम बस वह खाना बना ही है, जब भी कोई important meeting होती है, घर की जो बैठा की उसमें मेरे बात को भी value दिया जा रहा है तो वस चीज़ को she should be made to feel कि नहीं, आपका भी क्या कहना है and that is to be valued, मतलब अगर हम मेरा choice था कि हम भस घर में खाना बाना बनाएं तो बस वही आपका domain है, नहीं, ऐसा नहीं है, you should be made to feel कि नहीं आप woman है और लोग आपको value करते हैं, जो working ladies है, उन्हीं को जादा self respect है और उन्हीं के लिए जादा mindset है, उस चीज़ से ऐसा नहीं है, लेकिन अगर वह आपका choice है कि नहीं, इस दाएरे से निकल कर मुझे कुछ भी एक छोटे से school teacher है जो भी 5-10-20,000 का earning अगर मैं करना चाहती हूं, तो there she should fight out, वहां मुझे लगता है कि नहीं मुझे वह important नहीं समझा जा रहा है किसी भी discussion में या किसी भी चीज़ से मुझे बी ग्रेट से आपका काम तो बस domain है चूला चौके तक, तो उस तरह से वह चीज़ नहीं होना चाहिए, वह हर्टिंग है और ये बहुत ही सच में बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत आप ऐसी चीज़े देख रही है जिसको लोग कहते हैं यह तो हाउस वाइफ है लेकिन यह सिफ यह बांदेना कि आप एक डॉक्टर हैं आप एक इंजीनियर हैं आप बाहर काम करती तो ही आप इंपावर हैं ऐसी बात नहीं है जो महिलाएं कर हमें देख रहे हैं वह क्योंक आप बहुत बड़ा जॉब है आप ने 19 साल दिया इस सफर में आप खुद एक महिला हैं आप माँ है आप वाइफ है और बहुत ही बहतरीन है जो आपका प्रोफाइल है आप इस फिल्ड में कैसे आपकी प्रारम भी शिक्षा दिक्षा कहां हुई और किस तरीके से इस फिल् भी गढुदर नहीं था तो मेरे फादर को बहुत था की मेरी बेटी दॉक्टर बने गी उस समय हम जो पहुत चोटे होते हैं तो वह फिल्लिण नहीं होता है कि दॉक्टर बन के समाज को सर्व करना है वह सब बड़े होने के बाद वह सब आता है लेकिन मुझे क्लास नसरी यह बहुत तेज है डॉक्टर बनेगी तो मैं वह इस टेक्टमेंट से ही मैं ग्रोगी फिर मुझे लगा टैंथ के बाद कि नहीं इतना घरवालों का एक्सपेक्टेशन हाई है कि मुझे डॉक्टर बनना है और मैं बहुत ऑनिस्ट हूं अपने काम के लिए तब देज ना थे कि मुझे पैशन है जो वो मुझे एकदम से मेरा जो टागेट है वो मैं बहुत फोकस्ट रहती हूं I don't deviate वो मेरे लिए मेरा बहुत बड़ा जो भी कहें अब प्लस पॉइंट है या जो भी तो जब मुझे डॉक्टर बनना है तो पताब I was I had given my 100% मुझे बनना है मुझे पढ़ना है मुझे पढ़ना है मुझे चौबिस घंटा बीस घंटा किताब के साथ बैठना है तो वो सब थ कि हां बहुत लकवक वाली बात नहीं I am an honest was a student मैंने अपने आपका महनत करके I achieved definitely जब मैं क्वालिफाई की तो मेरी शादी जल्दी हो गई I got married very early but मेरी हजबन मी पटना से हैं तो सब लोगों को लगा कि इतना perfect match नहीं मिलेगा and he is also from AFMC Pune तो बहुत अच्छा हम लों का दोन दोक्टर मेरी sister-in-law उनके husband सब लोग डॉक्टर ही थे तो जब शादी जल्दी हुई और medical की पूरी पढ़ाई और उसमें भी इतना बहुत टफ होता है हमारे हां post graduation करना specialization करना और जिस post पे मैं हूँ तो definitely बहुत सारी degrees और बहुत सारे तो बच्चे भी हो गए इस बीच त कोई ना कोई phase तो tough होगा ही हर दिन एक जैसा नहीं होगा इस चीज को समझना होगा उस समय हम लोग दोनों struggling थे मैं तो first year की student थी मेरे husband की भी just पढ़ाई खतम हुई थी उनका भी PG अभी बचा हुआ था उसमें बच्चे भी थे तो life बहुत ही tough था पैसे की भी दिक्कत थी in the way की घरवाले आपको सब चीज के लिए support करेंगी कोई luxury के लिए तो आपको नहीं दे सकता है तो tough phase of life था लेकिन मेरे parents भी और या जो भी था पर तब हर दम हम लोग को ना एक positive way में guide करते थे कि कभी destructive way में अगर लोग आपको guide करना शुरू करेंगे ना कि नहीं तुम इससे revolt करो वैसे करो ये करो वो करो वो चीज कभी नहीं होना चाहिए बच्चों को हरस में ये बोलना चाहिए कि life अग आपको handle करना है वो situation को आप handle करेंगे तो gradually फिर वो जो circle कहते है ना वो circle चलता रहता है कि वो कभी आप on the top होंगे कभी वो bottom पे होंगे तो life is like that for everybody मुझे लगता है कभी भी वो smooth life नहीं होता है अब मैं अबानीज और अदानीज की बात नहीं कर रही हूं एक आम इंसान जो ह तो फिर अप life थोड़ा सा easy हो गया तो जब वो phase आता है तो जो लोग destructive लोग है उससे बचे, negative लोग से बचे, बहुत लोग आपको misguide भी करेंगे कि अरे ऐसे क्यों तुम doctor हो तुम्हें पढ़ने के लिए ऐसे वो तो मुझे बहुत रखता है कि important है कि आप किस situation को थोड़ करने में अच्छे अच्छे लोगों से मिलें और positive inspiration के साथ चलें तो फिर भी tough phase होता है तो गुजरता है और फिर cooperation भी अगर आपके partner भी इस चीज़ को समझ रहे हैं और हम लोग एक दूसरे को समझ रहे हैं कि हम लोग लेकिन लगता है कि कोई आपके पीछे है कोई support के अच्छे को भी देखना अपनी study को भी देखना और बहु भी हैं आप किसी की चाची नानी मामी बहुत सारे रिष्टेदार हैं और जो आपके घर से मतलब बहुत सारे responsibilities को निभाती हुए आगे बढ़ना इससे tough जाओ बहुत बहुत tough task है मैलाओं की जिंदगी हमेशा से tough रही है लेकिन उसके पास इश्वर का दिया हुआ एक ऐसा वर्दाने को उसको handle कर सकती है चलिए इस बिसे पर और भी बात करेंगे वक्त हो चरा है एक विराम का मिलते है आपका हमारे इस कारेक्शन में और बहुत सारी बाते हो रही है और हमारे साथ आज बहुत खास मेहमान मौदूद है डॉक्टर मनीसा जो की निर्देशक है महावीर कैंसर संस्थान की बहुत सारी उनसे बाते अभी हुई है और सबसे बरी बात कि जब एक दौर आता है जहां पर आप मां बनती है आपका केरियर भी साथ में होता है आप वाइफ भी होती है आप बहु भी होती है इतने सारे स्पेक्टेशन के बीच में अपने चीजों को फूल फिल करना बहुत बड़ी बात है कैसे मैनेज किया उस दौर को देखिए मुश्किल तो होता है डेफिनेटली वो फेस बहुत मिश्किल होता है और मैं परसनली कहूं तो मैं किसी चीज को कॉंपरमाइज भी नहीं करना चाहती हूं जब मैं माँ बन गई तो मेरा करियर तो अलग था बट मैं जिस दिन से माँ बनी मैं अपने बच्चों को भी बहुत ही प्राटराइज करती हूं मेरा बेटा जब बहुत ही छोटा था जब उस समय से भी मुझे लगता था कि इसको में बैट के कुछ पढ़ाओं लिखाओं उस तरह से वह फीलिंग था और टच्वूड मेरा बेटा जब से स्कूलिंग वो तो डीपिय से किया कभी वो सेकेंड नहीं किया क्लास म तो मैं उस चीज के लिए बहुत ही फोकस्ट हूं और बहुत ही ज़्यादा प्रशेसिव हूं कि मेरा बच्चा भी वो उस लेवल का ही हो कि मैं अपने को बहुत पार लोग होता है कि अपने केरियर में इतना फोकस्ट हो जाते हैं कि बच्चों को अध्यान नहीं होता है तो मेरे बच्चे भी उससे वंचित नहीं रहे और उसके लिए आपको खुद का थोड़ा थाइम भी देना होता है तो आप टोटली आप अगर छोड़ दे हैं कि अरे चलो उसका ट्यूटर वो तो वो बच्चों में आता नहीं वो फीलिंग ऑफ एकदम से पॉफेक्शन व अपने लिए भी बच्चों के लिए भी हस्वेंड समझते थे वो भी जब एक ही प्रोफेशन में आप रहते हैं तो अट लीस्ट वो अंडर्स्टांड करते हैं कि कहां कहां आपको अप्स्रक्शन से अप गुजर रहे हैं कहां वो खुद भी स्टॉगलिंग थे वो भी उन लगता है कि वो भी पार्ट अफ पार्सल अफ लाइफ है अगर वो भी नहीं हो बच्चे नहीं हो डिलेट बच्चे हो वो भी प्रॉबलम है बच्चा अच्छा नहीं कर रहा है तो वो भी टेंशन है तो वो फेस आता है अगर उसको अच्छे से गोडली उसको फेस करेंगे तो that gives you happiness at the end of the day, फिर अच्छा लगता है, और ये महिलाएं अगर सोच ले तो कर सकती है, अगर आप बात करें, जो आपका profession है, वो कैंसर को लेके आप उस पे ज्यारदा ध्यान दे रहे हैं, आपका जो पूरा आसपास का पूरा वातावरन रहता है, वो ऐसे ही पेसेंट के सा इसमें आप अपने आपको कैसे काम रखती हैं, अपने लिए वक्त कैसे निकालती हैं, देखिए, अभी तो थोड़ा लाइफ डिफरेंट हो गया है, क्योंकि मैं बहुत ऊपर पोस्ट पे हूँ, मैं अपने डिपार्टमेंट की head of the department भी हो, medical chemotherapy department को head भी करती हूँ, तो मेरे support में मेरे बहुत सारे junior doctors हैं, जो मेरे साथ काम करते हैं, तो अब मैं उनलों को पढ़ाती हूँ, उनलों को बताती हूँ, सिखाती हूँ, तो अच्छा लगता है कि जो चीज मुझे आता है, मैं at least अपने junior generations को उसके लिए prepare कर रही हूँ, और hospital में अगर की बात करें, patients की बा और सारे cancer के patient, और एक साथ वो हजारो patient को देखे तो लगेगा कि number लंबा, लंबी लंबी लाइने लगी रहती हैं, आपको registration कराने के लिए, सारे cancer patients, तो हाँ definitely हाँ, हम दिन भर सारे time cancer patients में ही रहते हैं, लेकिन जो cancer के बारे में एक myth है कि cancer है, तो रोना धोना, वो बाली बा patients हैं, जो cancer survivor है, every day उन से मिलते हैं, कि madam, आप दस साल पहले आपने इलाज किया था, madam, बहुत अच्छा, क्योंकि follow-up में तो उनको lifelong आना ही है, ऐसा नहीं कि आपने treatment कर लिया, तो lifelong साल में एक बार तो follow-up के लिए हम लोग बलाते हैं patients को, तो वो लोग जो परनाम करते हैं, और बहुत ही आशिरवात देते हैं कुछ लोग, तो बहुत ही satisfying लगता है, और लगता है कि अब जो हम दे रहे हैं society को, जो हम अपना मेहनत और जो हम लोगों को ने struggle किया, उसका जो return है, आज लोगों के चेहरे पे जो smile है, तो वो बहुत ही satisfying और बहुत ही अच्छा लगता ह है, और जब भी कोई challenging case आता है, उसके लिए हम लोग भी struggle करते हैं, और कोशिश करते हैं कि किसी तरह इसको ठीक करें, तो हमारे लिए भी एक challenge है, एक passion है, लेकिन अभी भी जब patients बहुत last days में आते हैं, या बहुत ही खराब condition में होते हैं, तो हम लोग को भी दुख लगता ह है, लेकिन everyday life को जीने का तभी मज़ा है, जब everyday life एक आपको एक challenge दें, तभी एक excitement के साथ आप बढ़ते हैं, बहुत tuned life, routine life, मुझे अच्छा नहीं लगता है, तो मुझे लगता है कि life should be full of excitement and challenges, और पुरा team जब cooperate करने के लिए, हमारे हाँ सब facilities है, surgical oncology अलग है, medical chem, chemotherapy, radiation, pathology, scan, बहुत सारे facilities के साथ हम inter-departmental काम करते हैं, अच्छी अच्छी कामें करते हैं, tumor board होता है, जहां हम लोग सब ऐसे cases को represent करते हैं, कि किस तरह से patients का हुआ, और यह सब patient भी ठीक हुए, तो अच्छा लगता है, you give something to the society as महावीर कैंसर सहंस्थान, पूरे भारत में, टाटा मेमोरियल के बाद, second number पे हैं महावीर कैंसर सहंस्थान पटना में है, जहां इतने ज्यादा patient का registration है, number two पे हैं, all India में, तो वहां की director होके, और वहां इतना अच्छा काम करके, और बिहार के लिए proud होना, आप कहीं भी cancer के patient कहीं भी all over India में जाते हैं, उनको back to return कर दे जाता है, कि महावीर कैंसर आपके साथ पटना में है, आप वहां भी लाज करा सकते हैं, तो हम लोगों ने जो society को दिया है, और जो crowd बनाया है बिहार को, उसके लिए काम करना अच्छा लगता है, और वो back में जो मिलता है, तो फ स्वास्त की बात करते हैं, महिला स्वास्त की जब हम बात करते हैं, तो सबसे ज़्यादा महिला खुद को ही इग्नोर करते हैं, स्वास्त के प्रती वो जागरूख नहीं, ठीक है, बहुत साई चीजों के प्रती जागरूख है, लेकिन अगर आमतरा पर महिलाओं की बात करे तो उन्हें आज भी लगता है वो खुद ठीक हो जाएंगे, क्या हो जाएगा थोड़ा सा यह कर लेते हैं तो ठीक हो जाएगा, वो चूरन खाकें ठीक हो, मतलब आज भी वह वही बिलीव कर रही है, तो महिलाओं को स्वास्त रहना कितना जरूरी है, और उनको स्वास्त के ब मेंबर्स को भी थोड़ा कन्वेंस करना होगा, कि उस पार्ट को निगलेक्ट नहीं करें, क्योंकि वो थोड़ा निगलेक्टेड हैं, उस बात को हम लोग एकसेप्ट करते हैं, और महिलाओं में वो नेचर होता है, कि जब आपके घर में कुछ अच्छे खाना भी हो, तो प यह ऐसा नहीं कि लोवर क्लास के लिए ही, मिडल क्लास में भी है, कि आप अच्छे अच्छे लोड़ीज को देखेंगे, खुद के प्रॉबलम को थोड़ा सप्रेस करना, तो वो आपके माध्यम से निउस पेपर, सबके माध्यम से हम लोग को जागरत करना हो, क्योंकि आप ही घर की बैकबोन है, अगर आपको कुछ हो गया कल, तो फिर पुरा घर बैठ जाएगा, तो अभी भी हमारे पास लेडीज वो कैंसर की बहुत बरे इड्वांस स्टेज में आती है, उनके साथ भी वही है, यह प्रॉबलम था, लेकिन मैडम ज्यादा दिक्कत नहीं था, ज हम ही इस घर के बैकबोन है, हम स्वस्त रहेंगे, तो शायद हमारा गर और भी स्वस्त रहेगा, तो कोई भी परिशानी हो, उसको एग्णोर कहीं, उसके साथ आए, और। बिल्कुल, बिल्कुल, स्वस्त शरीर रहेगा, आप श्वस्त रहेंगी, तो ही आस-पास का पुनार स्वागत है आपका और हम लोग बात कर रहे हैं कैंसर पे महिलाओं से जुरे स्वास्त पे और हमारे साथ इसी विश्य पे बात करने के लिए मौदूर है महिलाओ में दो कैंसर बहुत जादा देखने को मिल रहे हैं एक सववाइकल कैंसर किया है ये दरशकों को बता है दो एक बाट जानने की कभी कोई जब कवी लक्षन आता है न तो ये लास्य को चेशन है यह cancer का मतलब है कि stage आगे निकल चुका है, generally जो patient होते हैं, इसलिए हम लोग screening की बात करते हैं, कि आपको cancer नहीं, उसके पहले ही आप अपने को test करवाते रहें, जैसे अगर हम बच्चेदानी के cancer की बात करें, cervical cancer की बात करें, तो उसमें हम लोग pap smear करते हैं, लिक्विट पैप करते हैं, विया ये पैप स्टेस्टिंग करते हैं, उससे क्या होता है कि हम लोग को बहुत ही initial phase में cancer का पता चलता है, जहां पे 100% क्योर है, लेकिन जब परेशानी होने लगती है, उसके बाद जब आप आने लगते हैं, पहुंचा ही रहता है, तो लक्षन में बहुत सिंपल लक्षन है, सवाइकल कैंसर में जैसे कहते हैं, पोस्ट कोइटल बीडिंग, बतलब आप हजबन के साथ रहे हैं, तो उस दिन आप देखने हैं कि अभी कभी बीडिंग हो रहा है, आपके कपरे में कभी एक दो छीटा ब्लड का लगा हो, या फिर कभी कभी देखते हैं कि जो आपका मासिक है, वो थरा से एर्रेग्लर सॉट ओफ हो गया है, वो आपका उसमें हेवी मेंस्ट्रेशन हो रहा है, या कुछ उस तरह का है, पीडियर से रिलेटेड कोई सम्टम्स हो, या कभी-कभी पिशाब से रिलेटेड हो रहा है, बार-बार यूटी है, क्योंकि जो बच्चे दानी है उसके उपर पिशाब का जो ब्लाडर है, नीचे पिखाने का जो रेक्टम हो है, तो रिलेटेड सिम्टम, पिशाब में कोई प्रॉब्लम होना, पिखाने में कोई दिक्कत होना, संदास में कोई प्रॉब्लम होना, उससे को रिलेटेट सिम्टम है, बैमारी कभी और भी बढ़ी, तो आपको लगेगा कि बैक एक हो रहा है, या नीचे पेरू में पें जैसे लेडेज कहती हैं, वो सब local cancer के ओपर जो होता है, जो चो बच्चेदानी का बॉडडी का cancer होता है, उसमें कभी होने लगता पर रुकने के बाद कभी Radio लगता है, ईसमें लहीं बलीडिंग होने लगता अं gelmiş Heya वो पहले ही आपको स्टेज में पकड़ लेगा और जो बात कह रही है आपकी क्यूं होता है तो सबसे इंपॉर्टेंट कॉस्त हो जो एच्पीवी वाइरस होता है वो आपकी बॉड़ी में पर्सिस्ट करता है तो जो सबसे अनहाइजिनिक वे में आप जो पैड यूज करती ह है अगर ठीक से सौच के बाद अगर बहुत सारा पानी वानी नहीं यूज करती है तो यह जो एच्पीवी वाइरस से वो बॉड़ी में पर्सिस्ट कर जाएगा हमारे अगर आपके बीच में अभी भी एच्पीवी से होगा वो बॉड़ी में लेकिन वो वाश आउट हो जा हम लोग काम करते हैं क्या कैंसर जेनेटिक भी होता है बिलकुल कुछ कुछ कैंसर हैं जैसे ब्रेस्ट कैंसर है जैसे आपका कोलोन का कैंसर है आत का कैंसर है प्रोस्टेट का कैंसर है ओवरीज होता है अनडाश है उसका कैंसर है तो उस केसे में हम कहते हैं वो जेनेटिक ट कही है। ऐसे रिटबिटों में सब्सक्राइब को सकति हम लेके जो इसके गशनीनगों में सब्सक्राइब गाइज दीस्सों को анич केुए नियुक्षट सब्सक्राइब करें डिस यह जहांना कन सुरिक invest करने का जाई एस सवोगराने करता डिक करने होता है। बहुत ही, महिलाओं को स्वस्ठ रहना बहुत जरूरी है और महिला दिवस में इतनी सारी हम लोग ने बात दिकिए हूँ चलते-चलते महिलाओं को क्या संदेश देना चाहेंगी आप मैं तो सबसे पहले congratulate करना चाहूंगी Women's Day पे सब महिलाओं को और हम लोग मैं यही संदेज देना चाहूंगी कि सब लोग आप अपने आपको empower करें जो आपका दिल कहें जो आपका conscious कहें उसकी बात सुनें उसको पूरा करने की पूरी सिद्दत करें और मिल बैटके हम लोग जो भी problem है उसको sort out करें ego में बहुत अपने आपको नहीं रखें और sort out करने से बहुत सारा problem सुलज जाएगा और हमें आगे बरना है यह प्रन लें तो हम लोग सब बढ़ेंगे और कल से society को हम लोग बहुत ही empowered करेंगे अच्छा लगा होगा लेकिन हमें आपके प्रतिकिया का इंतजार रहता है आईए देखते चलिए लिख है हमारा पता है निर्देशक डीडी बिहार दूरदर्सन केंदर पतना फ्रेजर रोड़ पतना आठ सुनने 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 एक हमारा email address है डीडीडीडीडीकपतना अधर रेटीड़डीडीड़ डाट-कॉम